हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। दोस्तों, अब कुछ प्लांट जो हमारे परमानेंट प्लांट हैं वो डॉर्मेंसी में जाएंगे। डॉर्मेंसी में यानी वो अब रेस्ट पीरियड में होंगे अपने, तो वो कुछ ग्रो नहीं करेंगे। प्लांट तो ज़िंदा रहेगा मगर वो अपनी लीफ गिरा देंगे। और ये देखिए, जैसे पीली लीफ, ये मनी प्लांट की, मनी प्लांट भी इस टाइम डॉर्मेंसी में जाता है और अपनी ऑलमोस्ट लीफ गिरा देता है इस तरह से। बट इसमें अब पानी कम डालिए, ना के बराबर, महीने में बीस दिन में एक बार, और कोई भी फर्टिलाइज़र मत डालिए क्योंकि ये इस टाइम रेस्ट पीरियड में होते हैं। या कुछ भी गेन, इसकी जड़ें कुछ भी लेंगी नहीं जो फर्टिलाइज़र आप डालोगे। इसी तरह से ये बैम्बू प्लांट है और एरिका पाम है, ये सब डॉर्मेंसी में जाएंगे। इनको पानी बहुत कम देना और शेड में रखना, ब्राइट लाइट हो बट शेड हो। और इसी तरह से जैसे ये है मनी प्लांट हो गया मेरा, और इधर तुलसी भी थोड़ी डॉर्मेंसी में जाती है इस टाइम। और ये है मेरा बोगनवेलिया का, इसने अब फूल दे दिए, लास्ट फूल दे चुका है। अब ये भी डॉर्मेंसी में जा रहा है, सारे पीले पत्ते दे रहा है अपने आप, धीरे धीरे पत्ते झाड़ देगा। तो अपने इनको ट्रिमिंग कर दीजिए और इनको रेस्ट, बिल्कुल पानी कम कर दो, बिल्कुल पंद्रह बीस दिन में जब इनकी मिट्टी बिल्कुल प्रॉपर सूख जाए तो तब पानी दीजिएगा। इसी तरह से मेरा मोगरे का प्लांट भी अब डॉर्मेंसी में जा रहा है, इसने भी पत्ती अपनी काफ़ी गिरा दी हैं। और ये पेंडिनेंसेंस का भी प्लांट ये भी है, ये भी डॉर्मेंसी में जाता है इस टाइम। और ये गुड़हल के प्लांट भी देखो, मैंने सारे इनकी ट्रिमिंग कर दी है, ये सारी ट्रिमिंग। अब आजकल मैं यही देख रही हूँ, जो डॉर्मेंसी में जा रहा है अपने पीलियाँ पत्ते दे रहा है वो मैं उनको काट दे रही हूँ। और ये बट ये वाइट वाला गुड़हल मेरा बड़ा अच्छा चल रहा है अभी। करी पत्ता भी इस टाइम डॉर्मेंसी में जाता है। और बिल्कुल पानी का बहुत ध्यान रखना है, पानी बिल्कुल कम देना है। और ये देखिए बोगनविला, मगर मैं इसको अभी ट्रिमिंग नहीं करूँगी क्योंकि अभी ये फूल दे रहा है। ये अपराजिता का प्लांट भी मेरा इस टाइम डॉर्मेंसी में चला गया, मैंने भी इसको ट्रिमिंग कर दी है इसकी, और बिल्कुल रेस्ट पीरियड में आ गए हैं ये अब। इस ये गुड़हल की भी मैंने सारी ट्रिमिंग कर दी है और नई नई ग्रोथ हो रही है मगर इतनी नहीं, बस अब ये नौ नवंबर दिसंबर और जनवरी तक बिल्कुल ऐसे ही रहेंगे। और इसके बाद ये देखिए ये वाले बोगनविले का भी मैंने कटिंग कर दी है। इसी तरह आप, आप भी केयर करिए अपने प्लांट्स की, और ऐसे मत सोचिए कि प्लांट की पत्तियां गिर गई तो ये प्लांट मर गया, नहीं, ये फरवरी मार्च में फिर से ग्रो करेंगे। और ये ऐसी ये टर्टल वाइन भी डॉर्मेंसी में जाती है इस टाइम, अपनी सारी पत्तियाँ पीली पीली करके झाड़ देती है, नीचे गिरा देती हैं।
और ये सेंसिवेरिया भी बिल्कुल इस टाइम तो सेंसिवेरिया को पानी बिल्कुल गर्मियों में तो फिर भी अब, अब हफ़्ते दो हफ़्ते में दे देते थे, अब तो इसको महीनों तक भी पानी नहीं दोगे तो चलेगा। सेंसि स्नेक प्लांट को बिल्कुल पानी मत दीजिएगा। और ये रियो प्लांट को भी बिल्कुल पानी मत दीजिए। और ऐसी जगह रखना जहाँ पे इन पे शेड हो, कि ये सुबह की जैसे जैसे रात की जो ओस गिरती है ना, वो इन प्लांट में नहीं गिरनी चाहिए। और बस ब्राइट लाइट मिलती रहे और बस पानी बिल्कुल ना के बराबर देना। और बस जब देख लो आप इसकी मिट्टी बिल्कुल सूख गई है, तब इनको पानी दीजिए। यही, ये इस तरह से अपने प्लांट की केयर। ये टेंगल हार्ट भी इस टाइम अब धीरे धीरे अपनी पत्तियाँ पीली कर रहा है, तो ये भी अब धीरे धीरे अपना डोरमेंसी में जा रहा है। इनको ऐसे ही पड़े रहने दीजिए, कोई ज़्यादा इनमें काट छाट या फर्टिलाइज़र और पानी देने की ज़रूरत नहीं है। भाई ऐसे ही अपने प्लांट की केयर कीजिए। और दोस्तों, मेरी वीडियो आपको ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक भी करें और अच्छे अच्छे कमेंट भी दें। बाय। ये चंपा भी इस टाइम डोरमेंसी में जाता है। अब ये धीरे धीरे अपनी पत्तियाँ भी पीलियाँ, पीले कर रहा है और अपनी पत्तियाँ, गिलोय भी इस टाइम डोरमेंसी में चला जाएगा। और फरवरी मार्च में एकदम से ब्लूम करती हैं इनकी पत्तियाँ निकल के आती हैं टहनियों से। और बस उस टाइम आपको खाद देना, वो जो करना होगा उस टाइम फरवरी में, मार्च में, वो मैं आपको तब बताऊंगी। अभी तो फ़िलहाल इनको किसी तरह से सर्दा, सर्दियों में इनको सेव करिए और बचा के रखिए ठंड से, तो ये आपके प्लांट बहुत अच्छे से चलेंगे। और फरवरी मार्च में फिर देखना आप कितने अच्छे से ग्रो करते हैं ये। बस ये सोचिए कि बस इनको रेस्ट टाइम है, इनको ज़्यादा छेड़ना नहीं है और इनको रेस्ट करने देना है। बाकी जो जिन प्लांट के सीज़न है उनको आप ग्रो करिए और।